ये वीडियो दिन के टाइम पे शूट हो रही है, इसलिए वो लाइटों वाले शशके नहीं होंगे। लास्ट वीडियो में हमने बात की थी डूज एंड डोंट्स पे कि क्या चीज़ आपको करनी चाहिए और किन चीज़ों को अवॉइड करना चाहिए। ये है पार्ट टू और इसमें हम बात करेंगे the power of convincing and campaigning. इससे पहले कि मैं आगे पॉइंट्स पे चलूँ, सबसे पहले जान लेते हैं कि कैंपेनिंग क्या होती है और वोटर कौन होता है। कैंपेनिंग बेसिकली आपकी सेल्फ मार्केटिंग होती है, जिसमें आप अपने आप को प्रमोट करते हैं, अपना मंशूर लोगों के सामने लाते हैं और उनको कन्विंस करने की कोशिश करते हैं। अब बात करते हैं वोटर की। वोटर भी आपकी तरह एक रियल ह्यूमन ही होता है। काफ़ी लोग ये समझ रहे होते हैं यार हम लोगों के सामने जाके कुछ भी बोलेंगे और वो उसको हज़म कर लेंगे, जबकि ऐसा नहीं होता। वो भी आपकी तरह इंसान है और आपकी तरह ही सोचता है। अगर कोई बात उसको आपकी ऑड लगेगी वो उसको फ़ौरन पकड़ लेगा, उसका मजाक बनाएगा या हो सकता है कि वो आपकी बातों से कन्विंस ना हो। तो कुछ भी बोलने से पहले ये सोचें कि सामने वाले बंदे के पास भी दिमाग है। आज हम कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स पे बात करेंगे जो आपकी कैंपेनिंग में आपकी मदद कर सकते हैं, जैसे कि आपकी पर्सनैलिटी क्या रोल अदा करती है, क्या चीज़ें आप कर सकते हैं कैंपेनिंग के दौरान, आपको क्या मसाइल पेश आ सकते हैं, अपने पैनल का इन्फ्लुएंस कैसे इस्तेमाल कर सकते हैं, और आपकी यू एस पी यानी कि यूनिक सेलिंग पॉइंट, आपकी वो क्वालिटी जो आपको आपके कंपेटिटर से मुनफरद बनाती है। और इसके साथ साथ आज हमारे साथ शामिल होंगे एक फॉर्मर सोसाइटी मेंबर जिन्होंने अपने टाइम पे बहुत इफ़ेक्टिव कैंपेनिंग की थी और वो जीते भी थे। तो शुरू करते हैं सबसे पहले पर्सनैलिटी। लोग आपसे मिलने से पहले, आपसे बात करने से पहले सबसे पहले देखते हैं आपको, आपका हुलिया और आपकी पर्सनैलिटी। उसके बाद वो फैसला करते हैं कि वो आपसे बात करने में इंटरेस्टेड हैं भी या नहीं। तो कैंपेनिंग के दौरान आपको अपनी पर्सनैलिटी में कुछ ऐसे तब्दीलियाँ लानी पड़ेंगी कि जब आप लोगों से मिलने जाएँ तो वो आपसे बात करना पसंद करें, तभी तो आप उनको अपनी बात मनवा सकते हैं। Your attitude matters a lot. जो लोग आपको जानते हैं वो तो जानते हैं, लेकिन जब आप न्यू लोगों से मिलने जाते हैं तो वहाँ आपकी पर्सनैलिटी एक अहम किरदार अदा करती है। कोशिश करें कि आप बैलेंस्ड रहें, ज़्यादा हंसी मजाक भी ना करें और ज़्यादा सीरियस भी ना हो, क्योंकि ज़्यादा सीरियस बंदों से लोग बोर हो जाते हैं और ज़्यादा हंसी मजाक करने वालों को लोग सीरियस नहीं लेते। जब ज़रूरत लगे वहाँ पे आप फ़नी कुछ बोल सकते हैं या जोक्स मार सकते हैं ताकि ऑडियंस एंटरटेन हो सके। और मार्केटिंग या कैंपेनिंग के दौरान जो चीज़ प्रोडक्ट को सक्सेसफुल बनाती है वो है story टेलिंग। तो आपकी story टेलिंग एबिलिटी और कम्युनिकेशन स्किल्स बहुत स्ट्रॉन्ग होने चाहिए कि आप अपनी कहानी और अपने मंशूर को इस अच्छे तरीके से बयान कर सकें कि लोग आपसे कन्विंस भी हो और उस कहानी का हिस्सा बनना चाहें। अब बात करते हैं कि कैंपेनिंग के दौरान आप क्या चीज़ें कर सकते हैं। नंबर वन, कोशिश करें कि लोगों से फेस टू फेस मिलें। लोग लोगों ने आपका नाम सुना होगा, आपकी तस्वीर देखी होगी, लेकिन जब आप उनसे फेस टू फेस मिल के बात करते हैं तो आपके कन्विंस करने के चांसेस बढ़ जाते हैं। नंबर टू, जो कि ऑब्वियस है, सबको पता होता है कि आप मुख्तलिफ डिपार्टमेंट्स और क्लासरूम विजिट कर सकते हैं जहाँ पे ज़्यादा क्वान्टिटी में लोग स्टूडेंट्स मौजूद हों। तो जितने ज़्यादा लोगों से आप बात करेंगे उतने ज़्यादा लोग आपको जान पाएंगे।
तीसरी चीज़ आप ये कर सकते हैं, कोई छोटी मोटी फ़न एक्टिविटी करवा लें या उन मकामात पर जाएँ जहाँ पे स्टूडेंट्स ज़्यादा क्वांटिटी में मौजूद हों, जैसे कि कैंटीन। वहाँ पे एक छोटा सा जैमिंग सेशन कर सकते हैं स्टूडेंट्स के साथ, कोई फ़न एक्टिविटी, कोई गेम कर सकते हैं या वहाँ पे एक तकरीर कर सकते हैं। डेफिनेटली जितने ज़्यादा कान होंगे उतने लोग आपकी बातें सुनेंगे और आपकी डिस्कवरी के चांसेस बढ़ जाएंगे। चौथी चीज़ जो थोड़ी मुश्किल है लेकिन अगर आप करवाएं तो उसका रिवॉर्ड उतना ही ज़्यादा है। आप कोई छोटा मोटा इवेंट ऑर्गेनाइज़ करवा सकते हैं, चाहे ओपन माइक सेशन हो या कोई स्पोर्ट्स की एक्टिविटी हो या कोई आर्ट से रिलेटेड एक्टिविटी हो जिसमें आप ज़्यादा लोगों को इन्वॉल्व कर सकें अपने साथ। वहाँ आप लोगों को मोटिवेट भी कर सकते हैं, उनके आइडियाज़ भी ले सकते हैं और उनसे अपने बॉन्डिंग भी स्ट्रॉन्ग कर सकते हैं। पांचवी चीज़, आप सोशल मीडिया के लिए अपना एक सेशन रिकॉर्ड कर सकते हैं या कोई वीडियो क्लिप जिसमें आप अपने बारे में बता रहे हो या अपना मंशूर रिकॉर्ड कर सकते हैं, क्योंकि सोशल मीडिया की रीच बेसिकली ज़्यादा होती है तो आपकी बात मज़ीद ज़्यादा लोगों तक पहुंच सकती है। नंबर सिक्स, कोशिश करें कि आप क्राउड फंडेड एक्टिविटीज़ करवाएं और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को और स्पेशली न्यू लोगों को अपने साथ एक्टिविटीज़ में इन्वॉल्व करें। जब लोग आपके साथ किसी एक्टिविटी में जुड़ जाते हैं तो वो आपके साथ कंफर्टेबल हो जाते हैं ज़्यादा, और वो एक दफ़ा आपकी बात मानने लग जाएं तो फिर आपकी लॉटरी है। वो लोग आपके लिए मज़ीद वोटर्स भी लेके आ सकते हैं। अब सवाल ये उठता है कि जब आप लोगों से मिलेंगे तो आप उनको बोलेंगे क्या? सबसे पहले आपको चाहिए आप अपने बारे में लोगों को बताएं कि आप कौन हैं, आपकी क्या कारकर्दगी है और आप क्या लेके आ रहे हैं। नंबर सेकंड, मैंडेट, यानी कि आपका मंशूर, आपके गोल्स क्या हैं और आप क्या इवेंट्स मज़ीद लेके आ सकते हैं लोगों के लिए। तो मैंडेट दो तरीके से काम करता है, या तो आप अपना ख़ुद का बना के लाएँ कि मैं ये ये करूँगा और जो है मेरे ये इरादे हैं करने के लिए, वो आप लोगों को फीड करने की कोशिश करें, या फिर आप लोगों से सवाल करें कि वो क्या चाहते हैं और आप उसी के इर्द गिर्द अपने मंशूर को घुमाएँ और उनको वही दें जो कि वो सुनना चाहते हैं। उनके साथ वो आइडिया शेयर करें जो कि उनको एक्साइट करते हैं। अगर आप एक ग्रुप ऑफ पीपल के साथ हैं जिनको एक स्पेसिफिक आइडिया एक्साइट करता है तो आप उनके साथ वही बात करें। इसी तरह जब आप दूसरे लोगों से मिलें उनके साथ वो बात करें जो आइडियाज़ उनको एक्साइट करते हैं। कोशिश करें कि एग्जैजरेट ना करें और सिर्फ उन्हीं इवेंट्स के बारे में बात करें जो कि आपको लगता है कि आप वाकई में ऑर्गेनाइज़ करवा पाएंगे, क्योंकि हर चीज़ कैंपस पॉलिसीज़ के अंदर नहीं होती। तो बहुत सारे ऐसे इवेंट्स होते हैं जो कि रिजेक्ट हो जाते हैं बाद में। तो कोशिश करें कि पॉलिसीज़ के अकॉर्डिंग ही अपनी बात करें ताकि आपकी बात भी ख़राब ना हो और आप वो इवेंट्स ऑर्गेनाइज़ करवा भी सकें। पता चला आपने बड़ी बड़ी बातें कर दी, हम ये करेंगे वो करेंगे, चांद तारे तोड़ के लाएंगे, ठीक है, और आप उनमें से कुछ भी ना करवा सकें और फिर बाद में आपका मजाक बने। अपनी कन्वर्सेशन को बैलेंस रखें, ज़्यादा सीरियस ना हो और बात बात पे ज़्यादा जोक्स भी ना मारें। कोशिश करें कि दरमियानी रास्ता अख्तियार करें, वरना जैसे कि मैंने पहले बताया कि सीरियस कन्वर्सेशन से लोग बोर हो जाते हैं और ज़्यादा जोक्स मारने से लोग आपको सीरियस नहीं समझते। आप चाहें तो मीम्स को कोट कर सकते हैं बीच में और जो भी चीज़ें हैं जिनसे आप रेलेवेंट रह सकें। अगर कोई आपसे सवाल करता है तो उनको प्रॉपर डिटेल जवाब दें जब तक कि वो आपके जवाब से सेटिस्फाई नहीं हो जाता। एक कुछ क्वांटिटी होती है लोगों की जो आपके किसी भी जवाब से सेटिस्फाई नहीं होते, तो ऐसे लोग भी होते हैं। एक चीज़ जो स्टूडेंट्स को बहुत एक्साइट करती है वो ये है कि वो भी इवेंट्स का हिस्सा बने। तो आप स्टूडेंट्स को ये बताएंगे कि जो इवेंट्स आप ऑर्गेनाइज़ करवाने वाले हैं उनमें आप लोगों को हम पार्ट बनाएंगे, और कोशिश करें कि आप स्टूडेंट्स से भी आइडियाज़ लें, क्योंकि जब आप उनके आइडियाज़ सुनते हैं, उनको वैल्यू देते हैं, तब वो आपसे ज़्यादा कन्विंस होते हैं। और एक चीज़ आपने अवॉइड करनी है कि भाई रोना नहीं है कि भाई प्लीज़ प्लीज़ मुझे वोट दो, जैसे मोस्टली लोग कर रहे होते हैं, ठीक है। ये आपकी क्रेडिबिलिटी को डाउन करता है। आपको अपनी क्रेडिबिलिटी ऐसी बनानी पड़ेगी कि लोग खुद बोलें कि भाई मैं आपको ही वोट दूंगा। अब बात करते हैं कुछ ऐसी चीज़ों पे जिनसे आपको चौकन्ना रहना पड़ेगा जो कि होती हैं, ठीक है। हो सकता है कि आप इन पॉइंट्स पे मुझसे डिसएग्री करें, लेकिन ये चीज़ें होती हैं। पॉइंट नंबर वन कि अगर इलेक्शन में एक फ़ीमेल कैंडिडेट आ रही है और वो थोड़ा गुड लुकिंग है तो उसके वोट्स ऑटोमेटिकली बढ़ जाएंगे। If you know what I mean. ऐसा ही है भाई, हमारी आवाम ऐसी है, ये चीज़ आपको देखने को मिलेगी, क्योंकि यहाँ पे लड़कियाँ फेयर एडवांटेज इस्तेमाल करती हैं, अपनी पर्सनैलिटी का इस्तेमाल करती हैं, ठीक है, अपने बोल चाल का, लोगों से अच्छे बात करके लोग इजीली वहाँ कन्विंस हो जाते हैं, बनस्बत इसके कि वहाँ पे कोई लड़का उनसे बात करे। तो अगर आपकी कंपेटिटर कोई लड़की है तो वहाँ पे आपको ज़्यादा जान मारनी पड़ेगी भाई। और एक जो कि बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है जिसका आपको बहुत ख्याल रखना है वो ये है कि अगर आप स्ट्रॉन्ग कंटेंडर हैं तो आपके ख़िलाफ़ लॉबिंग भी हो सकती है। लॉबिंग में ये होता है कि मुख्तलिफ़ डिपार्टमेंट के स्टूडेंट्स आपस में इत्तेफाक बना लेते हैं, अलायंस बना लेते हैं आपके वोट्स काटने के लिए और अपने उम्मीदवार के वोट्स बढ़ाने के लिए आपस में वोट्स एक्सचेंज करते हैं कि भाई एक डिपार्टमेंट वाला बोलता है कि अब मैं अपने डिपार्टमेंट से कोशिश करूँगा कि आपको वोट दिलवाऊँ, और वो बोलता है कि हाँ भाई मैं आपको दिलवाऊँगा ताकि जो ये सामने वाला कंटेंडर है उसको कटाया जा सके। तो इस चीज़ से बचिएगा क्योंकि ये बहुत प्रॉब्लम हो जाती है, क्योंकि जब भी डिपार्टमेंट का नाम आ जाता है तो लोग फ़ौरन से इत्तेफाक कर लेते हैं। जैसे कि अगर एक डिपार्टमेंट की बात हो रही है तो वहाँ सारे वोटर्स बोलेंगे हाँ भाई मैं अपने डिपार्टमेंट के उम्मीदवार को ही वोट दूंगा। इस चीज़ से बहुत अवेयर भी रहिएगा और कोशिश करिएगा ये चीज़ ना हो। अब बात करते हैं कि आप अपने पैनल का इन्फ्लुएंस कैसे इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर आपने अपना पैनल बना लिया है जिसके अंदर तीन बंदे हैं, चार बंदे हैं या पूरे पांच बंदों का एक पैनल है आपका, और अगर वो डाइवर्स पैनल है यानी कि मुख्तलिफ डिपार्टमेंट से लोग आपके पैनल में शरीक हैं, तो डेफिनेटली आपके वोट्स बढ़ जाएंगे। क्योंकि जब पांच डिफरेंट डिपार्टमेंट से आपके पास अलायंस आएगी तो वो सब लोग आपको ही वोट देंगे और आपके वोटर्स उन लोगों को वोट देंगे। पैनल में होने का फ़ायदा ये है कि जो लोग आपको नहीं जानते वो आपके पैनल मेंबर के तवस्सुत से आपको ऑटोमेटिकली जान जाएंगे। तो जो भी आप उनसे बात करेंगे वो मज़ीद आपसे कन्विंस हो जाएंगे आपके साथी की बुनियाद पर। जहाँ पे आपको लगे कि यार मेरे पैनल मेंबर की यहाँ पे कमांड ज़्यादा है, आप उसको वहाँ पे बोलने दें, तो वहाँ पे वो आपको भी इंट्रोड्यूस करेगा और आपके साथियों को भी। एक और फ़ायदा ये होता है कि आप अकेले बंदे काम करने के बजाय पांच मुख्तलिफ लोग एक ही कॉज के लिए काम कर रहे होते हैं, तो काम एक बंदे से हट के पांच लोगों में डिवाइड हो जाता है। जब आपका पैनल स्ट्रांग होता है तो लोग आपकी बात से जल्दी कन्विंस हो जाते हैं, जिसकी वजह से इलेक्शन में आप डोमिनेट हो जाते हैं। और जो आपका ओपोनेंट है वो थोड़ा सा घबराने लगता है कि भाई ये तो ज़्यादा नज़र आ रहा है, इसकी लोग ज़्यादा बात सुन रहे हैं, तो क्या होता है कि वो थोड़ा घबराने लगता है और वहाँ पे वो मिस्टेक्स करना शुरू हो जाता है और उसी चीज़ से आपको फ़ायदा होता है। और आखिरी सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ आपकी U S P, यानी कि यूनिक सेलिंग पॉइंट। आपकी कोई ऐसी क्वालिटी जो आपको आपके कंपेटिटर से मुनफरिद बनाती है। वो आपका वर्क एक्सपीरियंस हो सकता है, आपकी पर्सनैलिटी हो सकती है, आपका मैंडेट हो सकता है, आपका गोल, आप सीनियर हैं या जूनियर हैं ये भी काउंट होता है इसमें, या कुछ भी जो आपको दूसरों से मुख्तलिफ बनाए। और ज़रूरी है कि आपकी कैंपेन आपकी यू एस पी से मैच करती हो। तो इसी के साथ जैसा कि मैंने कहा था कि हम एक फॉर्मर सोसाइटी मेंबर को शामिल करेंगे, तो कॉल पे लेते हैं elected member of community service society Sameer Ali Khan. उसको आने में भी थोड़ा टाइम लगेगा, तो यहाँ थोड़ा ब्रेक लेते हैं और मैं आपको एक मैजिक दिखाता हूँ। ये तो रात हो गई, काफ़ी लंबा ब्रेक ले लिया। खैर, हमारे साथ मौजूद है समीर, जो कि पेशे से सोशल वर्कर हैं। समीर, अस्सलाम वालेकुम and welcome to the show.
वालेकुम अस्सलाम वदी, thank you so much. और आपकी जो पहली वाली वीडियो थी elections के ऊपर, उसको तो देखकर मुझे अपना पुराना टाइम याद आ गया और तमाम जो मेहनतें हमने की थी elections के हवाले से वो सारी रिकॉल हो गई।
<laughs> हाँ यार, मुझे बहुत खुशी हुई सुन के कि तुम्हें वो पसंद आई। खैर, अभी हम यही बात कर रहे थे कि आप लोगों ने भी जो है इलेक्शन में कैंपेनिंग की थी और काफ़ी इफ़ेक्टिव कैंपेनिंग थी और आप जीते भी थे। तो उसी हवाले से मैं चाहूँगा कि आप अपना तजुर्बा स्टूडेंट्स के साथ शेयर करें और कोई एडवाइस हो जो आप उनको देना चाहें।
मैं समझता हूँ जो सबसे इम्पोर्टेंट और इफ़ेक्टिव चीज़ होती है कैंपेन के लिए, याद है कि जब हमने कैंपेन स्टार्ट की थी तो आपने जब president आ रहे थे तो आपने एक वीडियो बनाई थी जिसके अंदर आपने बताया था कि भाई आप क्या क्या करेंगे अगर आर्ट्स के अंदर आप एज अ president इलेक्ट हो जाते हैं। तो ये जो सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ होती है ना कि आप अपने पुराने काम को नए आने वाले काम से जोड़ें, ये सबसे कैची चीज़ होती है। मैंने अपने पुराने काम को लोगों को बताया था कि भाई मैं कम्युनिटी सर्विस सोसाइटी से आ रहा हूँ तो मेरे बैच के ऊपर ये ये चीज़ें लगी हुई हैं, ये ये काम मैं करता आ रहा हूँ। तो मुझे लोगों ने उस तरह से प्रेफर किया कि जिस तरह से शायद उस बात पे एक ट्रस्ट बिल्ड हो गया था कि भाई हमारे दरमियान ट्रस्ट है। सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ मुझे लगता है कि वो ट्रस्ट बिल्डिंग होती है कि आप अगर अपने वोटर के साथ, जो आपके सपोर्टर हैं और वो ऑब्वियसली वोटर ही होंगे, तो उनके अंदर ट्रस्ट बिल्ड कर सके आप, क्योंकि इंडिविजुअल लेवल पे भी लड़ रहे होते हो, कभी आप पैनल की सूरत में लड़ रहे होते हो, लेकिन जो मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ होती है वो आपका पुराना काम होता है। लेकिन अगर आपने ये सोचा कि नहीं जी मैं तो बहुत कोई तुर्रम खान हूँ, मुझे ज़रूरत नहीं अपने पुराने काम को दिखाने की लोगों को या बताने की, लोग मुझे मेरे नाम पे ठप्पा लगा कर चले जाएंगे, तो ऐसा नहीं है बिल्कुल भी।
ज़बरदस्त, काफ़ी डिटेल्ड जवाब था। अच्छा, तो जो आज का हमारा टॉपिक है power of convincing and campaigning, इस हवाले से मैं ये पूछना चाहूँगा कि पर्सनैलिटी और वर्ड पावर क्या अहमियत रखती है?
देखिए, पर्सनैलिटी जो होती है उसका बिल्कुल रोल होता है, बहुत इंपॉर्टेंट रोल होता है। बल्कि मुझे यहाँ पर एक शेर याद आ रहा है कि तू इधर उधर की बात न कर, ये बता काफिला क्यों लुटा, मुझे रहज़नों से गिला नहीं, सवाल तेरी रहबरी का। यानी कि सबसे इम्पॉर्टेंट जो चीज़ होती है वो आपकी शख्सियत होती है।
वाह,
आपकी जो शख्सियत होती है वही आपको सेल आउट करती है। आप दुनिया के किसी भी कोने में चले जाएं और ये फार्मूला वही रहता है। तो इसी फार्मूले को अगर हम अपनी इस कैंपेन का हिस्सा बनाएं कि आपका जो आपकी पर्सनैलिटी है, अगरचे वो जॉली है, अगर आपकी पर्सनैलिटी इस तरह की है कि आप जो है लोगों को अपनी तरफ मुतवज्जह कर सकते हैं, आप पब्लिक स्पीकर हैं, आप आर्टिस्ट हैं, आप डिबेटर हैं, आप कुछ भी जो आपके अंदर क्रिएटिव चीज़ है आप उसको लोगों को फ्री ऑफ कॉस्ट बता रहे हैं, समझा रहे हैं, दिखा रहे हैं, तो आप समझें आपके बहुत चांसेस हैं इलेक्शन जीतने में। क्योंकि जब आपकी कोई क्वालिटी लोगों को पता चलती है तो लोग आपके साथ रिलेट करते हैं, अपने आप को एक ग्रुप बनता है जो आपको सपोर्ट करता है, और जो ये ग्रुप बनेगा जो आपके काम को देखकर बनेगा वो ही सबसे स्ट्रॉन्ग ग्रुप होगा और वो आपको जिता देगा।
बजा फरमाया। बहुत शुक्रिया वक्त निकालने का और यहाँ ज्वाइन करने का। आखिर में कुछ कहना चाहेंगे?
यही कहूँगा एंड में कि तमाम जो उम्मीदवार हैं उनको मेरी तरफ से बेस्ट विशेस। इंशाअल्लाह ताला जो अच्छा कैंडिडेट हो वही जीते। कम्युनिटी सर्विस सोसाइटी से जो लोग आ रहे हैं, मेरी ख़ास तौर पे उनको है कि कम्युनिटी सर्विस सोसाइटी बहुत इंपॉर्टेंट सोसाइटी है, तो उसके जो तकद्दुस है उसको बिल्कुल आपने इम्पोर्टेंस देनी है और उसी को मद्देनज़र रखते हुए आप कम्युनिटी सर्विस सोसाइटी के अंदर वोट करें और दूसरी सोसाइटीज़ के अंदर भी। Thank you.
This was Sameer Ali Khan and it was a very fruitful conversation. मुझे उम्मीद है कि आपने भी इससे कुछ ज़रूर सीखा होगा। ये था part two, power of convincing and campaigning. अब जो नेक्स्ट पार्ट आएगा वो आखिरी होगा, उसमें मैं कंक्लूजन करूँगा और बताऊँगा कुछ dirty tactics, यानी ये कुछ ऐसी टेक्निक्स होती हैं जिसके ज़रिए आप अपने ओपोनेंट्स के वोट्स काट सकते हैं और उनकी क्रेडिबिलिटी डैमेज कर सकते हैं, उनके चांसेस ख़राब कर सकते हैं और इवन के स्ट्रॉन्ग कंटेंडर को भी वीक बना सकते हैं बड़ी आसानी से। ये मैं करने को नहीं कहूँगा, लेकिन मेरा काम है बताना, बाकी आप लोगों की मर्ज़ी है। तो अगली बार मुलाकात करते हैं, अपना बहुत ख्याल रखें और साथ जुड़े रहें।
It sound right, boy.